Hello friends, welcome to Definite IAS। आज हम दिल्ली सल्तनत इतिहास के आगे के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो कि एग्ज़ाम के लिए ज़रूरी हैं। अगर आपने इसका पहला पार्ट नहीं देखा है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन 51, किस सुल्तान ने लौह एवं रक्त की नीति पेश की थी? इसका जवाब है बलबन। अगला देखते हैं, अल बरूनी किसके शासनकाल में इतिहासकार था? इसका आंसर है महमूद गजनवी। अगला सवाल, बाजार नियंत्रण प्रणाली किसने प्रारंभ की थी? इसका आंसर है अलाउद्दीन खिलजी। अगला देखते हैं, बहमनी वंश की स्थापना किसने की थी? इसका आंसर है अलाउद्दीन बहमन शाह ने। अगला देखते हैं, दिल्ली सल्तनत वास्तविक संस्थापक कौन था? इसका जवाब है इल्तुतमिश। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1857 ईस्वी में हिंदू मुस्लिमों ने अंग्रेज़ों के खिलाफ आज़ादी की आवाज़ उठाई थी। उस समय दिल्ली का बादशाह कौन था? इसका जवाब है बहादुर शाह जफर। अगला देखते हैं, पंजाब के हिंदू शाही राजवंश की स्थापना किसने की थी? इसका आंसर है कल्लर। दिल्ली के किस सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण बताया है? इसका जवाब है मोहम्मद बिन तुगलक। अगला देखते हैं, किसे हजार दिनारी कहा जाता था? इसका आंसर है मलिक काफूर। भारत में नौ रोज का फारसी त्योहार किसने शुरू किया था? इसका जवाब है बलबन ने। अगला देखते हैं, आत्मकथा शाहनामा के लेखक कौन हैं? इसका जवाब है फिरदौसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस सुल्तान की मौत चौगान यानी कि पोलो खेलते हुए हुई थी? इसका जवाब है कुतुबुद्दीन ऐबक। अगला देखते हैं, मुगल राज्य में काजी अल कुजात कौन था? इसका आंसर है न्याय का सर्वोच्च अधिकारी। मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु कहाँ हुई थी? इसका जवाब है थट्टा में। बलबन की मृत्यु के बाद दिल्ली सल्तनत का सिंहासन पर कौन बैठा? इसका जवाब है कैकुबाद।
अगला सवाल देखते हैं, किसने इक्तादारी प्रथा का अंत किया था? इसका जवाब है अलाउद्दीन खिलजी ने। अगला प्रश्न देखते हैं, किस सुल्तान को आगरा शहर की नींव रखने के लिए जाना जाता है? इसका जवाब है सिकंदर लोदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? इसका आंसर है कुतुबुद्दीन ऐबक। तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था? इसका जवाब है 1191 में पृथ्वीराज चौहान और शहाबुद्दीन मोहम्मद गोरी के बीच। अगला सवाल देखते हैं, किस शासक ने सैयद वंश की स्थापना की? इसका जवाब है खिज्र खान ने। अगला सवाल, स्वयं को दूसरा सिकंदर, सिकंदर ए सानी कहने वाला सुल्तान कौन था? इसका जवाब है अलाउद्दीन खिलजी। अगला प्रश्न देखते हैं, इनाम भूमि किसे दिया जाता था? इसका आंसर है विद्वान और धार्मिक व्यक्ति को। सैयद उस सलातीन की उपाधि किसने धारण किया था? इसका जवाब है फिरोज शाह तुगलक ने। भारत में गुलाम वंश की संस्थापक कौन था? इसका जवाब है कुतुबुद्दीन ऐबक। अगला देखते हैं, दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबी अवधि तक किस वंश का शासन रहा? इसका जवाब है तुगलक। अगला प्रश्न देखते हैं, किसने फुतूह अस सलातिन लिखी थी? इसका जवाब है अब्दुल मलिक इसामी। अगला देखते हैं, हाजी मौला का विद्रोह किस सुल्तान के शासन काल के दौरान हुआ था? इसका आंसर है अलाउद्दीन खिलजी। विजयनगर का प्रथम शासक कौन था जिसने पुर्तगालियों के साथ संधि की? इसका जवाब है कृष्णदेव राय। अगला देखते हैं, फिरोज तुगलक द्वारा स्थापित दार उल शफा क्या था? इसका जवाब है खैराती अस्पताल। दिल्ली सल्तनत काल के दौरान बरीद किसे कहा जाता था? इसका जवाब है जासूसों को। किस राज्य पर सल्तनत काल में अहोम वंश का शासन था? इसका जवाब है असम। अगला प्रश्न देखते हैं, सल्तनत काल में फवाजिल का अर्थ क्या था? तो इसका अर्थ था इक्तादारों द्वारा सरकारी खजाने में जमा की जाने वाली अधिशेष राशि। अगला प्रश्न देखते हैं, किसने ताजुल मसीर लिखी थी? इसका आंसर है हसन निज़ामी। रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? तो इसका आंसर है इल्तुतमिश। अगला प्रश्न, किस सुल्तान ने हिसार में गुजरी महल बनवाया था? इसका आंसर है फिरोज शाह तुगलक।
किसे तूतिए हिंद कहा जाता था? इसका आंसर है अमीर खुसरो। अगला प्रश्न देखते हैं, सिक्कों पर खलीफा का नायब खुदवाने वाला भारत का प्रथम सुल्तान कौन था? इसका आंसर है फिरोज शाह तुगलक। अगला प्रश्न देखते हैं, दीवान ए अर्ज क्या था? तो इसका महत्वपूर्ण कार्य सैनिकों की भर्ती करना, सैनिकों एवं घोड़ों का हुलिया रखना, रसद की व्यवस्था करना, सेना का निरीक्षण करना एवं सेना की साज सज्जा की व्यवस्था करना होता था। अगला प्रश्न, किसने अपने सिक्कों पर बगदाद के खलीफा का नाम अंकित किया था? इसका आंसर है अलाउद्दीन मसूद शाह ने। अगला देखते हैं, कुरान खां किसे कहा जाता था? इसका आंसर है कुतुबुद्दीन ऐबक। अगला प्रश्न, लोदी वंश के संस्थापक कौन थे? इसका आंसर है बहलोल लोदी। अगला प्रश्न, ताईन के द्वितीय युद्ध 1192 में किसने किसको पराजित किया? इसका जवाब है मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को पराजित किया। अगला प्रश्न, किस शासक ने दिल्ली में तालाब हौज ए शमसी का निर्माण किया था? इसका जवाब है इल्तुतमिश। अगला देखते हैं, गुलाम वंश के संस्थापक इल्तुतमिश किस जनजाति से थे? इसका जवाब है इलबारी। अगला देखते हैं, दिल्ली सल्तनत शासित हुआ था कितने राजवंशों द्वारा? इसका जवाब है पांच राजवंशों द्वारा। गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश और लोदी वंश। अगला देखते हैं, दक्षिण अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? इसका जवाब है मोहम्मद बिन तुगलक। अगला प्रश्न, तुकार्न ए चहलगानी का गठन किसने किया था? इसका जवाब है इल्तुतमिश। यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? इसका जवाब है इब्न बतूता मोरक्को के तंजिया नगर का वासी था। अगला देखते हैं, दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने स्थायी सेना बनाई थी? इसका आंसर है अलाउद्दीन खिलजी। अगला प्रश्न, किसानों पर सिंचाई कर किसने लगाया? इसका जवाब है फिरोज शाह तुगलक।